बस साथ रख जो शुद है शोट प्रस सिल्वर पाम मसारा सब की जुबापर आर आई पी तीन अक्षर के इस शब में बहुत दर्धरा होता है अगर कोई इसका इस्तमाल यूही मजाक में कर दे तो आम जनता का भड़कना आम बात है हाली में ग्लैमर इंडस्ट्री के एक अक्टर ने सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीर शेयर की जिसके नीचे लिखा था आर आई पी जिसे देख उनके फैंस पहले परिशान हुए फिर उन्हें गुसा आया कौन है ये आक्टर उसने ऐसा क्यूं किया चली जानते हैं हमारी इस वीडियो में हेलो नमस्ते मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट नेहानंद और आप देख रहे हैं जागरन.com अगर आपने अभी तक देनिक जागरन के यूडियोब चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लो क्योंकि कहीं कोई मसाला मिस ना हो जाए बॉलिवुड इंडस्ट्री में आक्टर्स के लिए खुद को और अपने काम को प्रमोट करना काफी जरूरी होता है लेकिन इसके चकर में वो कई बार हत पार कर देते हैं अक्सर वो अपने सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा बोल देते हैं या कुछ ऐसा पोस्ट कर देते हैं जिसके लिए उन्हें ट्रोलिंग का सामना करना पड़ता है हाली में आक्टर विजे वर्मा ने भी कुछ ऐसा ही किया वही विजे वर्मा जिनने आप गलीबो आई, डार्लिंग, लास्टोरी 2 और मिर्जपुर में देख चुके हैं बड़े परदे और OTT प्लाटपॉम पर वो अपनी आक्टिंग का कमाल दिखा चुके हैं डार्लिंग्स फिल्म में आल्या भट के साथ स्क्रीन शियर कर चुके विजे वर्मा पहले अपनी आक्टिंग के लिए फेमस हुए और अब अपने एक पोस्ट के लिए जिसके लिए उनको माफी भी मागनी पड़ी विजे वर्मा ने हाल ही में अपनी मौत जुड़ा एक पोस्ट शियर किया है उन्होंने खुद की एक पोटो शियर की जिसमें वे कैप्टन के लुप में नजर आ रहे हैं इसके साथ लिखा है विजे की इस पोस्ट से फैन धहरान रहे गए उन्हें एक पल के लिए लगा कि ये सही में आक्टर विजे की वृत्ती हो गई है इस पोस्ट के लिए लोगों ने उन्हें ट्रॉल किया एक यूजर ने कॉमेंट किया ऐसी खबरे शियर कर दिल ना दुखाए करिये एक ने लिखा कुछ सेकिंड के लिए मुझे हार्ट अटैक आ गया था दरतल विजे वर्मा की फिल्म डार्लिंग्स को दो साल हो गए हैं इस मूवी में उन्होंने हमजा शेक का रोल प्ले किया था हमजा वो शक्स था जो प्री पत्नी को मारता था और उससे बदला लेने के लिए एक दिन उसकी पत्नी ने उसे ही मौत के घाट उतार दिया विजे ने उसी से सम्मंधित पोस्ट को शेर कर लिखा दो साल बीथ गए जब से हमजा जनत की सेर के लिए हम सब को छोड़ कर चला गया हमजा डालिंग्स आपकी बहुत याद आती है विजे वर्मा ने इसी पोस्ट के कॉमें सेक्शन में माफी भी मागी उन्होंने लिखा माफ करना दोस्तों मेरा इरादा आपको डरानी का नहीं था ये फिल्म से लिया गया एक स्क्रीन शॉट है डा कॉमेडी बनाई थी तो पोस्ट भी